करती है आतिशी जी किया वाइटल्स होने के आतिशी जी को आज सुबह तीन बज कर 48 मिनट पर एमर्जेंशी में लाया गया और जब उनको हमने एग्जामीन किया तो उनका ब्लड सुगर बहुत कम था और उनको भी एमर्जेंशी आईशी में रखा गया है जब भी एजमिट ह कल शाम को भी हमारी तीम ने वहाँ पर एग्जामीन किया था उस टाइम भी इनका ब्लड सुगर लेवल था और उनको भरती के लिए हमने एडवाइज किया था पर उन्होंने लिख के दिया है कि भरती नहीं होना चाहती और फिर हमने वेन से उनका ब्लड सेंपल लिया था जिसकी रिपोर्ट रात को दस बजे आई तो दस बजे हमने कहा कि यह काफी डंजिरेसली लो ब्लड सुगर लेवल है और की टोंस है यह खतरना को सकता है उसके बाद भी उन्होंने कहा कि नहीं में वेट करूंगी और फिर हमारे डॉक्टर्स महाँ पर गए और उनको शला पर भी कि आप तुरंत अडमिट हो जाई उसके बाद उनके सारे ब्लड टेस्ट किये हैं अभी मॉर्निंग में सारे जो परमीटर्स हैं वाइटल परमीटर्स परल्स ब्लड ब्लेशर औक्शिजन साचुरेशन वो ठीक हैं और डोक्टरों की एक जो टीम है वो उनको इनको की ब्लड आब हो दोगर उसके ची ह्याय द ब्लस परमीट गेजसी है तरह फिर्ट लूद ब्लूड गाश्योसिय। पनाइस सेथो नहीं है तो छोल है, कर्दी का साइस स्टीट एभग स्टीट है, बढ़ एब कर्या स्टीट रोद गाश्यों करें। तो कि अभीज करते हैं, और जो ही। नहीं होगारी कि अभी मुंद स्टीट है। उनका sodium level भी काफी कम हो गया था, 127 sodium था और blood sugar 37 तक ड्रोप हो गया था, इसलिए ये काफी जब हम कहते हैं कि जब blood sugar level बहुत जाद नीचे हो जाते तो उसका असर ब्रेन पे होता है और patient hypoglycemia में चला जाता है, तो हमने उनको सला दी कि आप तुरंत इसमें रिस्क नहीं लेना और तुरंत भरती होना चाहिए उनको IV servus दिया, d'Extrose दिया उसके बाद उनका जो ब्लड शूगर है अभी संमाने लिए Shri Nish, so what is the condition of strength Minister with the path? מא with the candidate by Minister ALK isha was brought to the hospital at 3 48 am today morning and her condition was very bad at the time of admission she was drowsy her blood sugar was very low and ketones were present in the urine in the evening also our team visited this site and did all the vital parameters and blood tests it was found very low blood sugar she was advised admission in the hospital but she refused and despite of counseling she was not agreeing at that point of time but we took the IV sample also and the report came very low blood sugar and low sodium sodium was when 27 and she was feeling weak and drowsy so in the morning she was shifted here in the emergency ICU and she is under the observation of team of experts in the right now her vital parameters her pulse blood pressure oxygen saturation and blood sugar is normal and she is also taking oral fluids we are doing a lot of other investigations like a cardiac examination because there were some changes in the ACG and right now she is stable